Good morning, good afternoon, good evening, कैसे हो आप लोग? मैं बता दूं मैं बहुत बढ़िया हूँ और I hope कि आप लोग भी बहुत अच्छे हो गए। तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं आपका पेनल्टीज़ का चैप्टर। तो शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। सेक्शन 221 सब सेक्शन 1 क्या कहता है कि अगर आप अपना सेल्फ असेसमेंट टैक्स नहीं पे करते हो या डिमांड नहीं पे करते हो या टीडीएस नहीं पे करते हो या टीसीएस नहीं पे करते हो तो जितना भी टैक्स का एरियर्स है वो आप पे लग जाएगा, उसका पेनल्टी। और कौन इंपोज कर सकता है? तो एओ इंपोज कर सकता है। और याद रहे ये जो पेनल्टी है this is in addition to interest under section 220। तो आप देखो, तो मैंने क्या बोला, अगर आप सेल्फ असेसमेंट टैक्स आप पे नहीं करते हो या फिर टीडीएस, टीसीएस या फिर आप पे जो कोई डिमांड ऑफ टैक्स आता है वो अगर आप पे नहीं करते हो तो आप पे क्या लग जाएगा? एक तो आपको वो टैक्स तो पे करना ही पड़ेगा, उसके अलावा आपको पेनल्टी भी पे करना पड़ेगा। पेनल्टी कितना, जितना कि amount of tax in arrears है उतना तक का पेनल्टी आपको इम्पोज हो सकता है। और कौन इम्पोज कर सकता है? एओ इम्पोज कर सकता है। और साथ में आपको इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा अंडर सेक्शन 220। इसके बाद सेक्शन 270A, 270A deal करता है मिस रिपोर्टिंग और अंडर रिपोर्टिंग को। तो अगर आप अंडर रिपोर्टिंग आप करते हो, अंडर रिपोर्टिंग ऑफ इनकम, तो आपको 50% ऑफ टैक्स आपका पेनल्टी लग जाएगा। और अगर आप मिस रिपोर्टिंग करते हो तो 200% ऑफ टैक्स आप पे पेनल्टी लग जाएगा। और इसे इम्पोज कौन कर सकता है? या तो एओ या सीआईटी या फिर सीआईटी अपील्स। और इस बारे में हम फर्दर डिस्कस करेंगे आगे जाकर के। फिर आता है 271A। सेक्शन 44 डबल ए क्या कहता है कि आपको अगर आप कुछ लोग हैं जो 44 डबल ए में हैं कवर्ड, अगर आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन नहीं करते हो तो आप पे, मतलब आपको बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन करना है 44 डबल ए के हिसाब से, लेकिन अगर आप मेंटेन नहीं करते हो तो 25,000 का पेनल्टी लग जाएगा। और इम्पोज कौन कर सकता है? एओ या फिर सीआईटी अपील्स। फिर इसके बाद आता है 271 डबल ए। 271 डबल ए क्या कहता है कि 92 डी में जो डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं या तो आप उसे मेंटेन ही नहीं करते हो, या मेंटेन तो करते हो बट फर्निश नहीं करते हो, या फिर मेंटेन भी करते हो फर्निश भी करते हो बट गलत फर्निश करते हो, मतलब इनकरेक्ट पर्टिकुलर्स उसमें आप फर्निश कर देते हो, तो आप पे कितना पेनल्टी लगेगा पता है? 2% of the value of such tax of, of such transaction. जो भी वैल्यू ऑफ ट्रांजैक्शन है उसका 2% आप पे पेनल्टी लग जाएगा। और इसे कौन इंपोज कर सकता है? एओ या फिर सीआईटी अपील्स। इसके बाद आता है आपका 271 डबल ए बी। 271 डबल ए बी क्या कहता है कि अगर अनडिस्क्लोज इनकम होता है, undisclosed income is found in search, search हुआ उसमें अनडिस्क्लोज इनकम निकला तो कभी 30% कभी 60% आप पे पेनल्टी लग सकता है। तो 30% कब लगेगा, 60% कब लगेगा? तो देखो 30% कब लगेगा, जब आपने क्या किया, आप जो भी टैक्स आया उसने आ, आ, आप, आपने क्या किया, उसे एडमिट कर लिया कि हाँ ये आपका इनकम है, ठीक है, आपने एडमिट कर लिया अपने इनकम को। दूसरा, उसका जो नेचर एंड सोर्स है वो आपने डिस्क्लोज कर दिया। थर्ड, जो इस पर टैक्स एंड, एंड इंटरेस्ट आया वो आपने पे भी कर दिया, एंड आरओआई आपने फर्निश कर दिया टाइम पे।
टाइम पे अगर आपने आईआरओआई भी फर्निश कर दिया विद इन ड्यू डेट, तो ये चारों के चारों कंडीशन सेटिस्फाई होने चाहिए साइमल्टेनियसली। अगर ये चारों कंडीशन साइमल्टेनियसली सेटिस्फाई होते हैं तो आप पे पेनल-, पेनल्टी कितना इंपोज होगा, 30% ऑफ अनडिस्क्लोज इनकम। और अगर ये चारों में से एक कंडीशन भी अगर हो सकता है सेटिस्फाई ना करे, अगर एक कंडीशन में अगर सेटिस्फाई नहीं होता है तो आप पे 60% ऑफ अनडिस्क्लोज इनकम आपको पेनल्टी लग जाएगा। और इसे इंपोज कौन करने का, कौन करेगा पेनल्टी को, तो, तो एओ वो करेगा, इंपोज करेगा। फिर इसके बाद आता है to section 271 double A C. अगर आपका अनअकाउंटेड इनकम है under section 68 to section 69 C, section 68 जो कैश क्रेडिट का आपका है वहां से लेकर के सेक्शन 69 सी तक कोई भी अगर इनकम आता है तो आपको पता है उसमें आपको 78% ऑफ टैक्स, सॉरी आपको 78% टैक्स पे करना पड़ता है, ठीक है। साथ में, साथ में, साथ में आपको पेनल्टी भी लग जाएगा 10% ऑफ टैक्स, लेकिन पेनल्टी तभी लगेगा, याद रहे पेनल्टी तभी लगेगा जब आपने रिटर्न को ऑफर नहीं किया है, अपने रिटर्न में ऑफर नहीं किया है उस इनकम को। तो penalty shall not be levied if such income is offered in return. अगर आपने उस इनकम को ऑफर कर दिया रिटर्न में तो उस आप पे कोई पेनल्टी नहीं लगेगा। ऑल्सो मान लो कि आपने आपका इनकम निकला सेक्शन 68 टू सेक्शन 69 सी, अब क्योंकि सेक्शन 68 टू सेक्शन 69 सी आपका इनकम निकला है तो क्या अंडर रिपोर्टिंग और मिस रिपोर्टिंग का भी पेनल्टी लगेगा? The answer is no, आप पे अंडर रिपोर्टिंग और मिस रिपोर्टिंग का कोई भी पेनल्टी नहीं लगेगा। वही यहाँ लिखा है no penalty on unaccounted income shall be levied under section 270 A, ठीक है। इसके बाद आता है section 271 B, failure to get accounts audited under section 44 A B. तो अगर आप, आपको अगर 44 ए बी के हिसाब से बुक्स अकाउंट्स को ऑडिट करवाना जरूरी है और लेकिन आप बुक्स अकाउंट्स को ऑडिट नहीं करवाते हो 44 ए बी के हिसाब से, तो आप पे कितना पेनल्टी लग जाएगा, 0.5% ऑफ सेल्स या फिर 1.5 लाख रुपए, which ever is lower, मतलब मैक्सिमम आप पे 1.5 लाख का पेनल्टी लग सकता है। और वैसे अगर 1.5 लाख, जिस वैसे अगर आपका 0.5% ऑफ सेल्स जो है आपका 1.5 लाख से कम है तो आप पे 0.5% ऑफ सेल्स लगेगा या फिर 1.5 लाख, तो इन दोनों में से जो भी कम होगा वो उतना आपका पेनल्टी लग जाएगा, ठीक है। लेकिन मान लो कि अगर आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स को भी मेंटेन नहीं करते हो और ऑडिट भी नहीं करवाते हो, क्योंकि आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन ही नहीं किया तो ऑडिट क्या होगा कैसे? तो क्वेश्चन is कि आपके 271 ए का पेनल्टी लगेगा या 271 बी का पेनल्टी लगेगा? The answer is आपका 271 ए का पेनल्टी लगेगा, क्योंकि आपने बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन ही नहीं किया है। तो यहाँ पे आपका audit and books accounts maintain नहीं करना, दोनों को आपको पेनल्टी नहीं लगेगा, सिर्फ, सिर्फ 271 ए का पेनल्टी लगेगा, मतलब 44 ए डबल ए वाला कॉन्ट्रावेंशन का पेनल्टी लगेगा आप पे, ठीक है। इसके बाद आता है तो आपका 271 बी ए। ये क्या कहता है कि अगर आपको 92 ई के हिसाब से आपको अगर सीए का रिपोर्ट फर्निश करना ज़रूरी है, अगर आपको 92 ई के हिसाब से अगर सीए का रिपोर्ट फर्निश करना ज़रूरी है और अगर आप फर्निश नहीं करते हो तो आप पे रुपीज़ 1 लाख का पेनल्टी लग जाएगा। और इसे कौन इंपोज करेगा? एओ इंपोज कर सकता है। इसके बाद आता है आपका 271 डी।
ये क्या कहते हैं कि अगर आप कभी लोन्स, डिपॉजिट या स्पेसिफाइड एडवांस को अगर आप एक्सेप्ट करते हो, क्या बोला, लोन्स, डिपॉजिट या स्पेसिफाइड एडवांस को अगर आप एक्सेप्ट करते हो इन अदर मोड्स, मतलब मान लो कैश में आपने एक्सेप्ट कर लिया, या फिर अ-, मतलब other than account pay cheque, account pay demand draft, या फिर इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सिस्टम, या फिर any other mode as may prescribed, इन मोड्स को छोड़ करके अगर आप किसी मोड से आपने एक्सेप्ट कर लिया to section two six nine, तो आपका to section two six nine S S का कॉन्ट्रावेंशन हो जाएगा। क्या आपने एक्सेप्ट कर लिया लोन, डिपॉजिट या स्पेसिफाइड एडवांस, तो अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो आप पे कितना पेनल्टी लग सकता है, तो सेक्शन 271 डी के हिसाब से आप पे पेनल्टी लग सकता है, जितना आपने लोन, डिपॉजिट या एक्सेप्ट या एडवांस एक्सेप्ट किया उतना पे पेनल्टी लग सकता है। और इसे कौन इंपोज कर सकता है, तो जेसीआईटी जो है आपका joint commissioner of Income Tax, वो आप पे पेनल्टी इंपोज कर सकता है। इसके बाद आता है आपका सेक्शन 271 डी ए। ये क्या कहता है कि अगर सेक्शन 269 एस टी का आपने कॉन्ट्रावेंशन किया, सेक्शन 269 एस टी क्या कहता है कि अगर किसी एक पर्सन से एक डे में अगर आप 2 लाख से ज़्यादा रिसीव करते हो, या फिर एक इवेंट से रिलेटेड आप 2 लाख से ज़्यादा रिसीव करते हो, या किसी एक ट्रांजैक्शन से रिलेटेड आप 2 लाख से ज़्यादा, 2 लाख रुपए या उससे ज़्यादा का रिसीव करते हो, तो आप पे कितना पेनल्टी लग जाएगा, तो आपका सेक्शन 269 एस टी का कॉन्ट्रावेंशन हो गया पहली बात तो। और पेनल्टी कितना लगेगा, जितना भी आपने अमाउंट रिसीव किया उतना तक का आपका पेनल्टी लग सकता है। और इसे इंपोज कौन कर सकता है, जेसीआईटी इंपोज कर सकता है, ठीक है। अब आता है सेक्शन 271 ई। 271 ई क्या कहता है, अगर आपने सेक्शन 269 टी का कॉन्ट्रावेंशन किया तो आपको 271 ई का पेनल्टी लग जाएगा। 269 टी क्या कहता है, अगर आपने लोन्स, डिपॉजिट या स्पेसिफाइड एडवांस आपने रीपे किया इन अदर मोड्स, मान लो कैश में रीपे कर दिया या एनी अदर मोड आपने प्रिस्क्राइब कर दिया, आपने पे कर दिया, क्या कौन सा मोड, एनी अदर मोड मतलब other than account pay cheque, account pay demand draft, in electronic clearing system या any other mode as may prescribe, इन मोड्स को छोड़ के आपने किसी भी मोड से आपने रीपे कर दिया लोन, डिपॉजिट, डिपॉजिट या स्पेसिफाइड एडवांस को, तो आप पे पेनल्टी इंपोज होगा। कितना पेनल्टी इंपोज होगा, तो अमाउंट ऑफ लोन और डिपॉजिट सो रीपेड, जितना पे कॉन्ट्रावेंशन हुआ है पूरा पे आपको पेनल्टी लग सकता है। और इसे कौन इंपोज करेगा, जेसीआईटी जो है वो इंपोज कर सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है 271 एफ ए। 271 एफ ए क्या है, देखो अगर आपने S F T, S F T का आपको रिपोर्टिंग करना पड़ता है, आपको पता है किसे रिपोर्टिंग करना पड़ता है, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को रिपोर्टिंग करना पड़ता है, bank, financial, other financial institutions, N B F Cs, cooperative bank, मतलब अदर अदर केसेस में बहुत सारी रिपोर्टिंग पर्सनस हैं, तो उन्हें रिपोर्ट करना पड़ता है एस एफ टी रिपोर्टिंग। अगर एस एफ टी रिपोर्टिंग वो नहीं करते हैं तो, तो अगर नोटिस उन्हें सर्व हो गया तो देखो एस एफ टी रिपोर्टिंग कब तक करना पड़ता है, तो एस एफ टी रिपोर्टिंग करना पड़ता है 31 मई तक। जो भी फाइनेंशियल ईयर खत्म हुआ उसके 31 मई तक आपको एस एफ टी रिपोर्टिंग करना पड़ेगा। लेकिन मान लो अगर आप एस एफ टी रिपोर्टिंग इस डेट तक नहीं कर पाते हो तो इसके रिगार्डिंग पेनल्टी नहीं है। पेनल्टी आपको जब नोटिस सर्व हुआ तो नोटिस सर्व होने के बाद नोटिस कुछ पीरियड होगा, नोटिस पीरियड, तो मान लो 30 डेज का नोटिस पीरियड है। अब 30 डेज का नोटिस पीरियड है तो अगर आपने 30 डेज तक आपने रीपे कर दिया तो आप पे पेनल्टी कितना होगा, उस डेट से नोटिस पीरियड तक, नोटिस पीरियड तक 500 रुपये पर डे का आपको पेनल्टी लग जाएगा।
Five hundred rupee per day till the period of notice. लेकिन आपने अगर, लेकिन आपने अगर, आपने क्या किया, नोटिस का पीरियड खत्म हो गया, उस टाइम तक भी आपने नहीं अगर, अ, फर्निश किया है, तो उसके बाद नोटिस पीरियड के बाद वन थाउजेंड रुपये पर डे का आपको पेनल्टी लग जाएगा। और इसे कौन इंपोज कर सकता है, तो ए ओ इसे इंपोज कर सकता है। लेकिन मान लो आपने एस एफ टी जो रिपोर्टिंग किया टाइम पे तो किया, लेकिन हुआ क्या, आपने इनकरेक्ट पर्टिकुलर्स उसमें फर्निश कर दिया, इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स फर्निश कर दिया एस एफ टी रिपोर्टिंग में, तो आप पे पेनल्टी लग जाएगा section two seventy one double F, two seventy one F double A का। और कितना पेनल्टी लग जाएगा, फिफ्टी थाउजेंड रुपये का पेनल्टी लग जाएगा, पचास हज़ार रुपये का पेनल्टी लग जाएगा। लेकिन कब लगेगा, तभी लगेगा जब ये तीन में से एक कंडीशन भी सेटिस्फाई हो जाते हैं। कौन से तीन कंडीशंस, तो ये तीन कंडीशंस, आपने ड्यू डिलीजेंस नहीं बरता, you fail to comply with due diligence, या फिर आपने डेलिबरेटली इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स को फर्निश किया, या फिर आप इनएक्यूरेसी के बारे में जानते थे बट, बट आपने IT authority को बताया नहीं, या फिर जब आप फर्निश कर रहे थे तो आप इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स के बारे में नहीं जानते थे बट लेटर ऑन आपको पता चल गया, जब आपको पता चल गया, you discovered the inaccuracy, उसके बाद भी आपने फर्निश नहीं किया करेक्ट पर्टिकुलर्स, तो आपको पेनल्टी लग सकता है पचास हज़ार रुपये तक का। ओके, पचास हज़ार रुपये का आपको पेनल्टी लग जाएगा। और इसे कौन इंपोज कर सकता है, प्रिस्क्राइब्ड IT authority impose कर सकता है। फिर आता है section two seventy one G. Two seventy one G क्या कहता है कि जो नाइन्टी टू डी के अंदर जो डॉक्यूमेंटेशन आपको मेंटेन करना होता है वो आपने अगर मेंटेन नहीं किया, फर्निश नहीं किया, तो आप पे दो percent of the value of international transaction, दो percent of the value of international transaction आप पे लग जाएगा पेनल्टी, ठीक है, टू सेवेंटी वन जी के अंडर। इसके बाद आता है section two seventy one G A. इसमें दो पॉइंट देखो, इसमें क्या होता है कि टू एटी फाइव ए के हिसाब से आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स फर्निश करने पड़ते हैं, कुछ डॉक्यूमेंट्स इंफॉर्मेशन आपको फर्निश करने पड़ते हैं टू सेवेंटी वन जी ए के हिसाब से। तो अगर जैसे वोडाफोन केस में हुआ था कि कंट्रोल ट्रांसफर हो गया था, अगर कंट्रोल ट्रांसफर होता है मैनेजमेंट इंडियन कंसर्न का मैनेजमेंट या कंट्रोल अगर ट्रांसफर हो जाता है तो दो percent of the value of, of transaction आप पे पेनल्टी लग जाएगा अगर आपने वो डॉक्यूमेंट्स जो कि फर्निश करने थे वो आपने फर्निश नहीं किया, ठीक है। लेकिन अदर केसेस में मतलब कंट्रोल ट्रांसफर नहीं हुआ, मैनेजमेंट या कंट्रोल ट्रांसफर नहीं होता है, तो आपको आप पे पाँच लाख रुपए का पेनल्टी लग सकता है, ठीक है। इसके बाद आता है आपका टू सेवेंटी वन जी बी। ये क्या कहता है कि इंटरनेशनल ग्रुप के रिगार्डिंग आपको कुछ फर्निश करने पड़ते हैं डॉक्यूमेंट्स को, लेकिन अगर आप फर्निश नहीं करते हो या फिर इनएक्यूरेट पर्टिकुलर्स फर्निश कर देते हो तो वन मंथ तक तो आपको पाँच सौ रुपये पर डे का पेनल्टी लग जाएगा, ठीक है, पाँच सॉरी पाँच हज़ार रुपये पर डे का पेनल्टी लग जाएगा अप टू वन मंथ, पाँच हज़ार रुपये पर डे, ठीक है। लेकिन वन मंथ के बाद जब एक मंथ खत्म हो गया उसके बाद आप पे पंद्रह हज़ार पर डे का पेनल्टी लग जाएगा। और इसे कौन वो कर सकता है, इंपोज कर सकता है, प्रिस्क्राइब्ड अथॉरिटी, ठीक है।
इसके बाद आता है section two seventy one J A J J क्या कहता है कि अगर कभी कोई सी ए या फिर मर्चेंट बैंकर या फिर रजिस्टर्ड वैल्यू जो भी रिपोर्ट फर्निश करता है या फिर सर्टिफिकेट फर्निश करता है उसमें इनकरेक्ट पर्टिकुलर्स फर्निश कर देता है तो उस पर दस हज़ार रुपये का पेनल्टी लग जाएगा पर फेलियर। जितनी बार वो गलत करेगा उतनी बार दस हज़ार रुपये का पेनल्टी लग जाएगा। और इसे इम्पोज कौन कर सकता है, या तो एओ करेगा या फिर सीआईटी अपील्स करेगा इम्पोज। इसका आता है section two seventy two one D. ये क्या कहता है कि जो section one forty two two A का जो डायरेक्शंस देता है, जो section two forty two one forty two two A में जो डायरेक्शंस दिया जाता है, मान लो ऑडिट करने का डायरेक्शन दिया गया आपको section one forty two two A में, because of complexity या नेचर या डुप्लीकेसी, कुछ अकाउंट्स में आपने कुछ भी झोल किया है तो one forty two two A में आपको डायरेक्शन दिया जाता है और उस डायरेक्शन को अगर आप कंप्लाई नहीं करते हो तो आपको दस हज़ार रुपये पर फेलियर का पेनल्टी लग जाएगा। ठीक है, अब जो ये वही बात, बात है कि सर्च के केस में कब आप पे थर्टी परसेंट का लगेगा, कब आप सिक्सटी परसेंट का लगेगा। तो थर्टी परसेंट का कब लगेगा, जब आपने एडमिट कर लिया अपना अनडिस्क्लोज इनकम, दूसरा आपने मैनर बता दिया, तीसरा उस पर टैक्स और इंटरेस्ट भी पे कर दिया, और चौथा बिफोर ड्यू डेट, ये मैंने बता दिया है, उस टाइम पे ही बता दिया था, ये मैंने ड्यू डेट और ड्यू डेट के, के अंदर अपने रिटर्न को फर्निश कर दिया। ड्यू डेट कौन सा लेंगे, वन थर्टी नाइन वन के हिसाब से ड्यू डेट, अगर आप one thirty one nine one के हिसाब से फर्निश कर रहे हो या फिर वन फिफ्टी थ्री ए के हिसाब से अगर आप रिटर्न फर्निश कर रहे हो तो उसका ड्यू डेट लेंगे। तो अगर विद इन ड्यू डेट आपने अगर फर्निश भी कर दिया आर ओ आई ये चार के चारों कंडीशन सेटिस्फाई अगर होगा तो thirty percent penalty, otherwise sixty percent penalty. ठीक है, अब आता है अपना अंडर रिपोर्टिंग और मिस रिपोर्टिंग। देखो तो अंडर रिपोर्टिंग और मिस रिपोर्टिंग में कौन इनिशिएट कर सकता है आपका पेनल्टी। तो, तो अगर असेसमेंट में आपका एडिशन हुआ है तो एओ कर सकता है, असेसिंग ऑफिसर। अगर अपील में हुआ है तो सीआईटी अपील्स कर सकता है इंपोज। अगर रिवीजन अंडर सेक्शन 263 के अंदर हुआ है तो सीआईटी इंपोज कर सकता है। अब आता है कि देखो सबसे पहले तो अंडर रिपोर्टिंग कहते किसे हैं, तो अंडर रिपोर्टिंग कहते किसे हैं, तो ये बेयर एक्ट में सात केसेस हैं जिस, जिस केस में आपको, आपका बोला जाएगा कि आपका इनकम अंडर रिपोर्ट हुआ है। तो पहला केस है जो आपका इनकम असेस हुआ है that is greater than the income determined under section one forty three one A. ठीक है, सेकंड केस आता है जो इनकम असेस हुआ है that is greater than basic exemption limit, लेकिन आपने रिटर्न फाइल ही नहीं किया, या फिर रिटर्न फाइल तो किया बट पहली बार आपने रिटर्न फाइल किया अंडर सेक्शन 148, तो वो भी अंडर रिपोर्टिंग का केस हो जाएगा। थर्ड केस आता है जो अपने इनका, आपका इनकम असेस हुआ है that is greater than income assessed और reassessed immediately before such assessment. जो असेसमेंट से जस्ट पहले जितना असेस हुआ था वो कम है और अभी जो इनकम असेस हुआ है वो ज़्यादा है, तो भी उसको बोला जाएगा कि अंडर रिपोर्ट हो गया। इसके बाद आता है फोर्थ पॉइंट, फोर्थ फिफ्थ सिक्स्थ पॉइंट है वन फिफ्टीन जेबी जेसी से रिलेटेड, मतलब मैट या एमटी से रिलेटेड। देखो तो फोर्थ पॉइंट क्या कह रहा है कि जो इनकम जो एसेस हुआ है या डीम टू एसेस है अंडर सेक्शन 115 जेबी या JC, that is greater than, that is greater than income determined in return process under section 143 1A। तो 143 1A के हिसाब से जो इनकम आपका फर्निश किया है उससे आप कंपेयर करो जो 115 जेबी और जेसी के हिसाब से जो डिटरमिन हो रहा है, तो अगर जेबी जेसी के हिसाब से जो डिटरमिन हो रहा है वो ज़्यादा है तो आप जेबी जेसी वाला लो, अदर जेबी जेसी के हिसाब से ज़्यादा है और ये कम है जो आपका इनकम प्रोसेस हुआ था, सो आपका बोला जाएगा कि अंडर रिपोर्टिंग हुआ है, ठीक है। इसके बाद amount of deemed total income assessed under section 115 JB JC is greater than basic exemption limit where no ROI furnished or ROI furnished first time under section 148। तो अमाउंट जो डीम्ड है, um, अंडर जेबी 115 जेबी या जेसी, मतलब मैट या एमटी के हिसाब से, वो ज़्यादा है देन बेसिक एग्जम्पशन लिमिट, लेकिन आपने रिटर्न फर्निश नहीं किया। लेकिन अगर आपने रिटर्न या फिर आपने रिटर्न फर्निश तो किया बट फर्स्ट टाइम आपने रिटर्न फर्निश किया 148 के हिसाब से, तो भी माना जाएगा कि आपका अंडर रिपोर्टिंग हुआ है इनकम। इसके बाद आता है इनकम असेस्ड और reassessed has the effect of reducing the loss और converting such loss into income. मान लो कि आपका या तो जो असेसमेंट आपका होता है उस असेसमेंट के हिसाब से या तो आपका लॉस कम हो रहा है या फिर लॉस इनकम में कन्वर्ट हो रहा है, तो भी आपका माना जाएगा इनकम कि आपका इनकम अंडर रिपोर्ट हुआ है। अब ये सात के सातों केस हम लोग पढ़ेंगे बहुत ही सिंप्लीफाइड मैनर में। तो देखो पहला पार्ट फर्स्ट टाइम असेसमेंट, मान लो आपका फर्स्ट टाइम कभी आपने या तो रिटर्न फाइल ही नहीं किया या फिर रिटर्न फाइल किया अंडर सेक्शन 148, या फिर आपने रिटर्न फाइल तो किया लेकिन आपका assessed income is greater than income determined under section 143। तो देखो मान लो आपका असेस्ड इनकम बेसिक एग्जम्पशन आता है, पहला पार्ट, ये पार्ट, ये पार्ट, अगर आपका असेस्ड इनकम, आपका assessed income greater than basic exemption है बट या तो आपने रिटर्न फाइल ही नहीं किया या फिर रिटर्न फाइल तो किया बट फर्स्ट टाइम आपने रिटर्न फाइल किया अंडर सेक्शन 148, तो क्या होगा, तो कितना अंडर रिपोर्टिंग होगा। तो कंपनी के केस में तो देखो कोई बेसिक एग्जम्पशन होता नहीं है, कंपनी के केस में, फर्म के केस में, लोकल अथॉरिटी के केस में कोई बेसिक एग्जम्पशन तो आपको मिलता नहीं है। तो जितना भी इनकम आपका एसेस होगा that will be your under reported income. लेकिन अदर केसेस में जो असेस्ड इनकम है माइनस बेसिक एग्जम्पशन है, इनका डिफरेंस जो आया assessed income minus basic exemption, ये अमाउंट जो आया प्रोडक्ट, ये हो जाएगा आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम, ठीक है। और अब टैक्स कितना पे लगेगा, टैक्स लगेगा तो tax on under reported income plus basic exemption limit. तो देखो कंपनी के केस में, कंपनी फर्म लोकल अथॉरिटी के केस में कोई भी बेसिक एग्जम्पशन लिमिट नहीं है, लेकिन अदर केसेस में बेसिक एग्जम्पशन होता है, तो बेसिक एग्जम्पशन को भी आप ले लेना और अंडर रिपोर्टेड इनकम को भी लेना। ये टोटल आपका इनकम हो गया और इस पर आपको निकालना है टैक्स, तो ये आपका हो जाएगा tax on under reported income.
फिर इसके बाद आता है कि रिटर्न आपने फाइल तो किया बट आपका जो असेस्ड इनकम था that is greater than the income determine under section 143(1, तो क्या होगा? तो आपका अंडर रिपोर्ट इनकम कितना होगा, जितना आपका, आपका इनकम एसेस हुआ माइनस जब जितना आपने इनकम डिटरमिन किया था अंडर सेक्शन 143(1, मतलब 143(1 के हिसाब से जितना आपका इनकम डिटरमिन हुआ था उसको कंपेयर करो इनकम एसेस के हिसाब से। इनकम एसेस जितना ज़्यादा है income determine under section 143(1 के हिसाब से, तो ये हो जाएगा जो डिफरेंस, डिफरेंस है that will be your under reported income. Tax कैसे निकालेंगे? तो टैक्स निकालेंगे जितना आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम है प्लस जितना इनकम डिटरमिन हुआ था अंडर सेक्शन 143(1, ये कर दिया आपने ऐड और इस पर आप टैक्स निकाल लो सबसे पहले तो, फिर माइनस करो उसमें से tax determine under section 143(1, मतलब बड़ा सिंपल है। अभी आपका जितना टोटल इनकम है उसको ले लो और माइनस मतलब जितना आपका टोटल इनकम होना चाहिए वो ले लो और माइनस जितना आपने इनकम इनिशियली निकाला था वो ले लो, जो डिफरेंस आया that will be tax on under reported income. बड़ा सिंपल है। इसके बाद आता है रीअसेसमेंट के केस में, मतलब कि अगर आपका जो, जो इनकम आपने आपका जो रीअसेसमेंट हुआ उसके हिसाब से जो आपका इनकम आया दैट इज ग्रेटर देन जो पहले आपका असेसमेंट हुआ था या रीअसेसमेंट हुआ था उस हिसाब से जितना आपका इनकम आया था, अगर ये ज़्यादा है इससे, मतलब रीअसेस्ड इनकम ज़्यादा है आपका असेस्ड इनकम से या प्रीवियसली रीअसेस्ड इनकम से, तो उस केस में आपका अंडर रिपोर्ट इनकम कितना हो जाएगा, जितना आपका रीअसेस्ड इनकम हुआ था माइनस इनकम असेस्ड और रीअसेस्ड अर्लियर। अब टैक्स कैसे निकालेंगे, बड़ा सिंपल उसी तरीके से जैसे अभी पिछले स्टेप में हमने सीखा था कि पहले अंडर रिपोर्ट इनकम ले लो और उसमें income assessed in last order ले लो, इसका टोटल कर दो और उस पर टैक्स निकाल लो। टैक्स निकाल लिया आपने, अब माइनस कर दो जो आपने का पहले, पहले वाला टैक्स था, मतलब tax on income assessed in last order जो भी था, ये जो डिफरेंस आया that is your under reported tax on under reported income. ठीक है, अब मान लो अगर आपका लॉस, कभी लॉसेस जो आप, आपका हुआ वो क्या हुआ, रिड्यूस हो गया या फिर इनकम में कन्वर्ट हो गया, क्या बोला मैंने, या तो लॉस आपका रिड्यूस हो गया या फिर इनकम में कन्वर्ट हो गया, तो आपका अंडर रिपोर्ट इनकम कितना होगा, जितना लॉस क्लेम, मतलब इन दोनों का डिफरेंस निकालना है आपको, loss claim minus loss assessed या रीअसेस्ड, या फिर loss claim minus income assessed या रीअसेस्ड, इन दोनों का आपको डिफरेंस निकालना है। जो डिफरेंस होगा that is under report income, और जो भी डिफरेंस है इस पर आप टैक्स निकाल लोगे तो आ जाएगा आपका टैक्स ऑन यूआरआई। मतलब डिफरेंस पे टैक्स नहीं निकालना है, जितना आपका इनकम बन रहा है, जितना आपका इनकम होना चाहिए उस पर आप सिंपल सा टैक्स निकाल लो, that is your tax on under reported income. Penalty तो हमने पढ़ी लिया 50%, ट्वेंटी, टू हंड्रेड परसेंट वाला, और वन फिफ्टीन जे बी जे सी वाला तीनों जो भी है केस वो अभी हम एक साथ पढ़ेंगे पार्ट डी में। तो देखो, तो अगर वन फिफ्टीन जे बी जे सी के हिसाब से आपका इनकम असेस या रीअसेस हो रहा है, ठीक है, और फर्स्ट टाइम आपका असेसमेंट हो रहा है, तो फर्स्ट टाइम असेसमेंट अगर आपका हो रहा है और या तो आपने रिटर्न फाइल ही नहीं किया या फिर रिटर्न फाइल किया अंडर सेक्शन 148, बट आपका जो डीम्ड टोटल इनकम था is greater than your basic exemption, ठीक है, या फिर, या फिर आपने रिटर्न फाइल तो किया बट आपका जो deemed total income assessed under section 115 JB या जेसी है is greater than income determined under section 143(1), या फिर आपका रीअसेसमेंट हुआ, आपका क्या हुआ रीअसेसमेंट, और आपका deemed total income reassessed as per section one fifty, 115 JB JC is greater than deemed total income assessed earlier. अगर ऐसा होता है तो जो भी आपको क्या करना है, देखो आपका इन सभी केसेस में आपका अनरिपोर्टेड इनकम होगा कितना, आपको करना है A minus B plus C minus D. अब ए माइनस बी क्या है, तो सबसे पहले जनरल प्रोविजन के हिसाब से निकालो, इसमें यू आर आई माइनस करो, आपको अंडर रिपोर्टेड इनकम माइनस कर दो और फिर इनकम निकालो, और इन दोनों का जो डिफरेंस है ये हो गया आपका ए माइनस बी, ठीक है। फिर आप क्या करो, पहले तो आपने जनरल प्रोविजन के हिसाब से निकाला, यू आर आई माइनस किया उसमें से और इन दोनों का डिफरेंस निकाल लिया, ये हो गया ए माइनस बी। अब इसे प्लस करना है आपको C minus D. C minus D क्या है, आप वन फिफ्टीन जे बी या जे सी के हिसाब से इनकम निकालो, इसमें यू आर आई माइनस करो और जो भी इनकम आएगा इन दोनों का डिफरेंस निकालो, ये हो गया आपका सी माइनस डी। अब ये जो निकाला जनरल प्रोविजन के हिसाब से और उसमें माइनस अंडर रिपोर्टेड इनकम, ये जो आपका डिफरेंस निकाला, और अपने वन फिफ्टीन जे बी जे सी के हिसाब से निकाला और उसमें माइनस कर दिया अनरिपोर्टेड इनकम, और इसका जो डिफरेंस निकाला आपने, इन दोनों को आप ऐड कर, ऐड कर दो, ये आपका हो जाएगा यू आर आई। और जो भी अमाउंट बनता है उस पर आपको क्या करना है, टैक्स निकालना है, तो that will be your tax on U R I. If U R I in B and D are the same then U R I shall not be concern in D. देखो मान लो आपका जो बी है और डी है दोनों के ही केस में आपका यू आर आई सेम आ रहा है, मतलब अंडर रिपोर्टेड इनकम सेम आ रहा है, जो भी आप जनरल प्रोविजन के हिसाब से जो आप यू आर आई निकाल रहे थे, जनरल प्रोविजन का यू आर आई के हिसाब से आपका यू आर आई जितना आ रहा था, या फिर वन फिफ्टीन जे बी या जिससे के हिसाब से जितना आपका यू आर आई आ रहा है, वो मान लो अगर सेम है, अगर सेम है तो आपको जो डी है, मतलब जो वन फिफ्टीन जे बी और जे सी में आपको यू आर आई को माइनस नहीं करना है, ठीक है ना। अब इनटेंजिबल एडजस्टमेंट क्या होता है, उसको बड़ा सिंपल है, बड़ा अच्छे से समझो, एग्जाम्पल लेके बताऊं तो आप आसानी से समझ जाओगे। ये है क्या, जो आपका सोर्स है किसी रिसीट का या डिपॉजिट का या इन्वेस्टमेंट का सोर्स का, ऐसा लग रहा है कि आपने पहले डिस्क्लोज नहीं किया था, बट आप ऐसा क्लेम करते हो कि आपने डिस्क्लोज किया था, पहले आपने बताया था, वो पिछली बार के किसी असेसमेंट में आया था वो इनकम, तो क्या होगा, तो आपको इस ऑर्डर में सबसे पहले करना है। देखो, such amount shall be deemed to be the amount of income under reported. तो ऐसा मान लिया जाएगा कि वो उस साल का, उस प्रीसीडिंग ईयर का वो इनकम है, वो अंडर रिपोर्टेड इनकम है जिस प्रीसीडिंग ईयर में आपने वो डिस्क्लोज किया था। तो, तो किस ऑर्डर में होगा, देखो सबसे पहले the preceding year immediately before the year in which the receipt, deposit और investment appears before being the first preceding year. तो जिस प्रीसीडिंग ईयर में आपने सबसे पहले डिस्क्लोज किया था, सबसे पहले उस वो प्रीसीडिंग ईयर से आपको सबसे पहले एडजस्ट करना है और उसके बाद फिर जाना है, फिर धीरे मतलब धीरे धीरे करके आपको पीछे जाना है। तो एग्जाम्पल जैसे मैं बताऊं, मान लो एओ को मिल गया 15 लाख रुपए का अनएक्सप्लेन्ड डिपॉजिट इन एसमेंट ईयर 19-20, बट आपने बोला कि उसका सोर्स, अगर एओ ने अनएक्सप्लेन्ड डिपॉजिट 15 लाख रुपए का, अ, निकाला, ठीक है, 19-20 असेसमेंट ईयर में, ठीक है, और लेकिन आपने बताया कि आपने इसका सोर्स पहले बता दिया था, पहले डिस्क्लोज कर दिया था, तो मान लो इस तरीके से आपने दिखाया था कि इस तरीके से पहले एडजस्टमेंट हुआ था कि 17-18 असेसमेंट ईयर का नील, 16-17 का 5 लाख, 15-16 का 7 लाख, 13-14 का 12 लाख। तो आपको कैसे एडजस्ट करना है, तो आपको बताना है कि 16-17 असेसमेंट ईयर का 5 लाख हो गया, 15-16 का 7 लाख और 13-14 का जितना रिमेनिंग अमाउंट है डेट is 3 lakh. तो 15 लाख था, उसमें से 5 लाख यहाँ से सेट ऑफ हो गया, बचा 10 लाख, 7 लाख यहाँ से सेट ऑफ हो गया, बचा 3 लाख, और 3 लाख यहाँ से सेट ऑफ हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको वो करना है, एडजस्ट करना है। In this case 15 lakh is treated as concealed income in respective years. 16-17 के लिए 5 लाख मान लिया जाएगा कंसील्ड इनकम, 15-16 के लिए 7 लाख, 13-14 के लिए 3 लाख। पेनल्टी फॉर कंसील्ड इनकम उसी तरीके से लेवी किया जाएगा जिस तरीके से लेवी होता है, ठीक है। Miss reporting, under reporting, under reporting होगा तो 50%, मिस रिपोर्टिंग होगा तो 200%। अब कब माना जाएगा कि आपका इनकम जो है वो मिस रिपोर्ट हो गया, आपने मिस रिपोर्ट कर दिया, तो या तो आपने क्या किया, या तो मिस रिप्रेजेंटेशन किया या सप्रेशन ऑफ फैक्ट्स किया। फॉर एग्जाम्पल आपने जो, जो नॉर्मल एल टी सी जी था, सेक्शन 112 वाला एल टी सी जी जिस पे आपको 20% लगता है, वो आपने दिखा दिया कि मैंने कि L T C G under section 112 A है जिस पे कि 10% ही लगता है और साथ में 1 लाख रुपए का आपको बेनिफिट भी मिलता है स्टार्टिंग में। तो इस केस में, इस केस में आपका माना जाएगा कि मिस रिपोर्ट हुआ है, मिस रिप्रेजेंटेशन या suppression of facts. Second case आता है फेलियर टू रिकॉर्ड इन्वेस्टमेंट्स। आपने कुछ इन्वेस्टमेंट ही रिकॉर्ड, रिकॉर्ड नहीं किया बुक्स में और एओ ने डिस्कवर कर लिया लेटर ऑन आपका इन्वेस्टमेंट, तो आपको मान लिया जाएगा कि मिस रिपोर्ट आपने किया था। थर्ड केस, बोगस बिल्स आपने दिखाया, मतलब कि आपने कुछ एक्सपेंडिचर दिखा दिया जबकि उसके, उसका कोई एविडेंस ही नहीं था, मतलब claim of expenditure not substantiated by any evidence, तो मान लिया जाएगा कि वो अंडर, वो मिस रिपोर्टिंग है। Fourth, recording of any false entry in books of accounts. आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स में क्या करते हो, फॉल्स एंट्री करते हो, बुक्स ऑफ अकाउंट्स में फॉल्स एंट्री आपने किया, मान लो बोगस एक्सपेंडिचर आपने कुछ दिखा दिया, तो वो भी आपका मिस रिपोर्टिंग का केस हो जाएगा। फिर इसके बाद किसी रिसीट को आप दिखाते ही नहीं उनको में, मतलब आप एक्सपेंडिचर को आप क्या कर रहे हो, छुपा रहे हो, और या तो आप नहीं, आप क्या कर रहे हो, एक्सपेंडिचर को आप जबरदस्ती ही दिखा रहे हो जबकि एक्सपेंडिचर था नहीं, या फिर इनकम हुआ बट आपने दिखा ही नहीं रहे हो आप, तो उस केस में आपका, आपका क्या हो गया, मिस रिपोर्टिंग। या फिर किसी इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को आप रिपोर्ट नहीं कर रहे हो, या डीम्ड इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को आप रिपोर्ट नहीं कर रहे हो, या फिर स्पेसिफाइड डोमेस्टिक ट्रांजैक्शन को आप रिपोर्ट नहीं कर रहे हो, तो आपका वो मिस रिपोर्टिंग का केस हो जाएगा।
तो इसके बाद आता है cases not included within the scope of under reported income under section 270 A. कौन कौन से ऐसे केसेस हैं जिसमें अंडर रिपोर्टिंग नहीं माना जाएगा जिसको, तो the amount of income in respect of which SSC offers offers explanation. तो एसएससी ने क्या किया, पहला केस एसएससी ने उसका एक्सप्लेनेशन दे दिया, ठीक है, और कंडीशंस क्या है कि एओ इज सेटिस्फाइड कि जो आपका एक्सप्लेनेशन था वो बोनाफाइड है and all material facts have been disclosed to substantiate the explanation, और आपने सारा मटेरियल फैक्ट्स बता दिया। तो देखो आपने क्या किया, पहला केस क्या आपने एक्सप्लेनेशन दे दिया और एओ सी आई टी या सी आई टी अपील्स का ऐसा मानना था कि आपका जो एक्सप्लेनेशन है वो बोनाफाइड है एंड आपने सारा मटेरियल फैक्ट्स को डिस्क्लोज कर दिया प्रॉपरली उस, उस एक्सप्लेनेशन को सब्सटैंशिएट करने के लिए, तो आपका इनकम अंडर रिपोर्ट नहीं माना जाएगा, पहला case. Second case, the amount of under reported income is determined to determined on estimate. आपका जो amount of under reported income है वो एस्टिम-, किसी एस्टिमेट के बेसिस पे निकला, ठीक है, और उसके लिए कंडीशन क्या है, if the accounts are correct and complete to the satisfaction of income tax authority but the method employed is such that the income can not properly be deduced therefrom. आपका अकाउंट्स क्या था, करेक्ट था एंड कंप्लीट था, Income Tax ऑफिसर के मतलब Income Tax अथॉरिटी के सेटिस्फैक्शन के हिसाब से बिल्कुल था, ठीक है, लेकिन जो मेथड जो एम्प्लॉय किया गया था ना इनकम निकालने के लिए, मतलब जो मेथड एम्प्लॉय किया गया था एओ के हिसाब से वो प्रॉपर, मतलब उस हिसाब से वो प्रॉपरली आपका इनकम डिड्यूस नहीं किया जा सकता था उस हिसाब से, उस तरीके से, तो आपका मान लिया जाएगा कि मतलब आपका इनकम को अंडर रिपोर्ट नहीं माना जाएगा, ठीक है, किसी एस्टिमेट के बेसिस पे निकाला जा रहा है बट जो भी मेथड यूज़ किया जा रहा है आपका इनकम कैलकुलेट करने के लिए वो करेक्ट नहीं है, मतलब उस तरीके से आप सही डिड्यूस नहीं कर सकते हो इनकम को, तो वो भी अंडर रिपोर्टिंग का केस नहीं होगा। थर्ड केस, आपका अंडर, आपका जो, अ, इनकम है अंडर रिपोर्टेड वो किसी एस्टिमेट के बेसिस पे निकला है, ठीक है, और कंडीशंस तीन होने चाहिए साथ में। SSC has on his estimate made addition disallowance of same on lower side. तो एसएससी ने खुद ही, खुद ही उसका डिसअलाउंस कर दिया था उस इनकम का या एडिशन का, उसने या तो एडिशन कर दिया था या, या फिर लॉस का या डिसअलाउंस या फिर किसी एक्सपेंडिचर का उसने डिसअलाउंस कर दिया था, ठीक है, लेकिन लोअर साइड पे किया था उसने, मतलब लो-, जितना भी इनकम वो निकाल रहा है, असेसिंग ऑफिसर निकाल रहा है, उससे कम पे उसने वो किया था डिसअलाउंस एसएससी ने। And income such, sorry included such income in computation of income, और उसने उस इनकम को इंक्लूड भी कर दिया था इनकम में, अपने इनकम में, ठीक है।
And disclose all material facts relating to addition and disallowance, और सारे मटेरियल फैक्ट्स को उसने डिस्क्लोज भी कर दिया था। तो मतलब उसने पहला तो डिसअलाउंस किया उसने, सेकंड या फिर उसने एडिशन किया इनकम का, या तो डिसअलाउंस या एडिशन ऑफ इनकम, या सेकंड उसने क्या किया, उस इनकम को उसने अपने आरओआई में फर्निश भी किया था, और थर्ड सारा मटेरियल फैक्ट्स उसने डिस्क्लोज भी किया था रिगार्डिंग सच एडिशन या डिसअलाउंस। तो उस केस में भी जो आपका इनकम है जो एस्टिमेट के हिसाब से निकाला गया है वो अंडर रिपोर्टेड इनकम नहीं माना जाएगा। Fourth case, the amount of under reported income represented by an addition made in conformity with ALP determined by TPO. तो जो भी आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम है represented by an addition made in conformity with ALP determined by TPO, इस केस में क्या होगा, मतलब डिटरमिन कौन कर रहा है, टीपीओ डिटरमिन कर रहा है, और एएलपी के हिसाब से आर्म्स लेंथ प्राइस के बेसिस पे टीपीओ डिटरमिन कर रहा है। तो ये जो डिफरेंस आपका आएगा ना, मतलब transaction price minus arm's length price, तो आर्म्स लेंथ प्राइस आपका मान लो कि ज़्यादा है, मान लो आपने, आपने सेल किया और आपका आर्म्स लेंथ प्राइस ज़्यादा है, या आपने परचेस किया आपका आर्म्स लेंथ प्राइस परचेस का कम है, तो आपने या तो परचेज ज़्यादा दिखाया आपने या फिर सेल्स कम दिखाया आपने, तो इस केस में तो टीपीओ आपका डिटरमिन कर रहा है एएलपी, तो इस केस में कब अंडर रिपोर्टिंग इनकम नहीं माना जाएगा। जब आपने जो 92D में जो भी डॉक्यूमेंटेशन आपको फर्निश करना था वो आपने प्रॉपरली आपने पहले तो मेंटेन किया एंड फर्निश किया, सेकेंड आपने इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को चैप्टर 10 के हिसाब से आपने डिक्लेयर भी किया और आपने सारा मटेरियल फैक्ट्स को डिस्क्लोज भी किया, तो आपका अंडर रिपोर्टिंग इनकम नहीं माना जाएगा। मतलब 92D का आपने डॉक्यूमेंटेशन को मेंटेन किया है आपने सही से प्रॉपरली और डिक्लेयर कर दिया इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन को under chapter 10 and disclose किया आपने सारा मटेरियल फैक्ट्स, तो उस केस में जो टीपीओ जो निकालेगा एएलपी के बेसिस पे उससे अंडर रिपोर्टेड इनकम नहीं मानेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है amount of undisclosed income on account of search. तो सर्च के हिसाब से अगर कभी अनडिस्क्लोज इनकम आपका निकलता है तो उससे अंडर रिपोर्टेड इनकम तब नहीं मानेंगे where the penalty is leviable under section 271 double A B in respect of such undisclosed income. तो अगर किसी भी सर्च के हिसाब से, अगर सब कभी सर्च के हिसाब से आपका अनडिस्क्लोज इनकम निकलता है तो उस केस में अगर आपको पे पेनल्टी लग गया 271 डबल ए बी का, मतलब 30% या 60% एज द केस में भी का पे अगर पेनल्टी लग गया तो उसे अंडर रिपोर्टेड इनकम नहीं मानेंगे और इसलिए फिर से दोबारा से 50% का पे वो नहीं लगाएंगे, पेनल्टी नहीं लगाएंगे, ठीक है। अच्छा, फिर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट है, स्पेशल केस है, the difference between income as per return under section 139(1), जो रिटर्न अंडर सेक्शन 139(1 के हिसाब से जो अभी आपका इनकम आएगा और जो इंटीमेशन आता है अंडर सेक्शन 143(1, इन दोनों का डिफरेंस को हम कभी भी अंडर रिपोर्टिंग नहीं बोलते हैं, ठीक है ना।
मतलब जो आपने इनकम में फर्निश किया और जो आपका इंटीमेशन आया, तो इन दोनों के बेसिस, इन दोनों के डिफरेंस के बेसिस पे कभी भी आपका इनकम अंडर रिपोर्टेड इनकम नहीं कहलाता है। और ये तो आपको पता ही है कि अंडर रिपोर्टेड इनकम होता है तो 50% ऑफ अंडर रिपोर्टेड इनकम पे आपका टैक्स लग जाता है, और मिस रिपोर्टिंग केस में 200% ऑफ मिस रिपोर्टेड इनकम, मतलब 200% ऑफ अंडर रिपोर्टेड इनकम पे आपका टैक्स लग जाता है, मतलब उसे मिस रिपोर्टिंग कहते हैं। तो आपका निकाला, निकालेंगे तो हम अंडर रिपोर्टेड इनकम, पर जो डिफरेंस आएगा ना उस पर 200% पे, मतलब जो भी आपका अंडर रिपोर्टेड इनकम आएगा, अगर अंडर रिपोर्टिंग का केस है तो 50% of under reported income tax लग जाएगा, और, और मिस रिपोर्टिंग है तो 200% ऑफ अंडर रिपोर्टेड इनकम का टैक्स लग जाएगा। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा पेनल्टी का चैप्टर यहीं ख़त्म होता है। Thank you.